लालू जादो जी कि अब अंतिम पारी चल रही है जीते जी अपने सुप्तर तिजस्वी जी को मुखमंत्री बनाना चाहते हैं लेकिन बिहार की जनता सब देख रही है ये कभी होने नहीं देगी क्या कुछ कह रहे हैं पुर्व मंत्री बीजेपी के जनक राम पहले उनकी बातों को आप सुने है ये जो राजनित विहार की चल रहा है श्रीकिष्न भाउ उ की नाम तो जरूर लेते हैं महत्मा-गाधी के चलुड हैं करपूरी ठाकुर जी के नाम बड़े भाई चोटे भाई जरूर लेते हैं लेकिन इन तमाम सिधानतों को दख्लन दाज करके परिवार बाद में लिपते हैं ये विहार की जनता बरदास नहीं करें अगर उनकी लोग उनको शेर कह रहा है आज जिनके नितुत में आज सरनम के च्छामी कर रहे हैं वही पार्टी लालु जी को खुटवार जिल तक पहुंचाई है कांगरिस को भी चाल चरित्र और उनके साथ रहने वाले लोगों को भी चाल चरित्र हर चोटे जनता देख रही है को भी बरदास और पहुत हो कि झुका है और सिर के ऊपर पानी चला गया यहार की इंतजार में ऐसे छुनाव आएगा एक कल्न करके बहुत बदलाले को रलवं एक बच्छो कि deposits लर चाल कर दो दिएगी foreign सभी समाज के लोगों को एक सांथ ले करके चलने की बात हो इसमें शफल भारती जनता पार्टी है और देश के एक रब कोई बिहार और देश की जंता को गुम्रहा नहीं कर सकता है उनके सासनकाल को लोगों ने जब याद करता है वो पानी हो बिज्जी हो सरक्षा हो सुरक्षा हो सर्विधित है आज देश के पर्थम अस्थान जो दलीतों के अत्यचार नय बढ़ा है उस पर इनको अगर सेर के ब अगर कि जंता मानने के लिए बिहार के जंता तो पंदरह साल उनको शासन देखर के देख लिया है और उनके चचाजी जो बैठे में कई नाम से उन्होंने उपाधी खुद को दिया है तो मुझे लगता है कि उस पचड़े में बिहार की जंता को अपने साब तर पर सुना कि जन्राक राम ने सिधे तोर पर कहा कि जिसके नेत्रितों में आज वो सरगम गच्छामी कर रहे हैं उन्हीं के पार्टी के लोग उन्हें जेल भीज़बाने का काम क्या है तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें देश्ची ने उस धन्य बाद